Hello and welcome to the Vishu Tech. दोस्तों आज के इस video में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने Dhani account को permanently यानी कि हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। मेरे पास इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि बताइए कैसे Dhani account को डिलीट किया जा सकता है। तो देखिए, काफ़ी लोग जो Dhani account है उसमें केवाईसी कंप्लीट करके अकाउंट तो बना ले रहे हैं, लेकिन उसमें कुछ हिडन चार्जेस यानी कि सब्सक्रिप्शन फीस होने की वजह से लोग इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं, डिलीट करना चाहते हैं। इसमें अगर आप पाँच हज़ार का लिमिट लेते हैं तो आपको एक सौ निन्यानवे रुपये का सब्सक्रिप्शन फीस पे करना होगा। उसी तरह दस हज़ार का लेते हैं तो दो सौ निन्यानवे का, और पच्चीस हज़ार का लेते हैं तो आपको चार सौ निन्यानवे का सब्सक्रिप्शन फीस देना पड़ेगा। तो इसलिए काफ़ी लोग सोच रहे हैं कि फ्यूचर में किसी तरह का हमें अकाउंट ओपन होने की वजह से कोई चार्जेस ना देना पड़े, इसलिए वो Dhani account को डिलीट करना चाहते हैं और काफ़ी सारे कमेंट भी कर रहे हैं। तो आइए आज की इस video में हम जानते हैं कि कैसे आप Dhani account को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। और दोस्तों dhani का जो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव है वो भी काफ़ी फ़ोन करके परेशान करते हैं। वो कहते हैं दिन में दो बार तीन बार फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि आप अपना सब्सक्रिप्शन फ़ीस पे कीजिए और आपको क्रेडिट लिमिट मिल जाएगा, पाँच हज़ार दस हज़ार जो भी मिलना है वो मिल जाएगा आपको। बार बार फ़ोन करके परेशान करते हैं। तो सबका एक ही सोल्यूशन है कि आप अपना अकाउंट ही Permanently delete कर दीजिए। तो चलिए जल्दी से करते हैं video को स्टार्ट, और video पसंद आए तो video को कीजिए लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों चलिए मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं और वहां पे स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। आप एक भी स्टेप मिस मत कीजिएगा, नहीं तो अकाउंट शायद डिलीट ना हो पाए। तो video को लास्ट तक देखते रहिए।
दोस्तों सबसे पहले आपको Dhani account open करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों क्या करना है कि आपको यहाँ नीचे प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस प्रोफाइल पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है कॉन्टैक्ट अस, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए कॉल करने का ऑप्शन मिल रहा है और ईमेल करने का ऑप्शन मिला है। तो इस support at the rate Dhani dot com पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम जीमेल सेलेक्ट करेंगे। जीमेल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम जीमेल में इंटर हो जाएंगे और support dot Dhani dot com पे आपको एक मेल करना है। सब्जेक्ट में आपको लिखना है दोस्तों request to delete my Dhani account and compose email में लिखना है आपको I have a Dhani account in your database will be the name of, जो आपका नाम होगा यहाँ पे आप एंटर कर दीजिएगा। इसके बाद एंड my email ID, जो आपका ईमेल आईडी से ये बना होगा वो यहाँ पे लिख दीजिएगा। इसके बाद I am not able to use this Dhani account any more, so I am requesting you to kindly delete my Dhani account from your database and also a notification if any. और यहाँ पे अपना नाम लिख दीजिएगा, फ़ोन नंबर लिख दीजिएगा और नीचे ईमेल आईडी लिख दीजिएगा और इसको यहाँ से आप ऊपर से सेंड कर दीजिएगा। और दोस्तों आपको सेंड करने के बाद पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको उधर से मेल आ जाएगा।
और दोस्तों आप चाहें तो कॉल करके भी डिलीट करा सकते हैं, बट कॉल जल्दी लगता नहीं है, तो एक्चुअल में कॉल लगता नहीं है, इसलिए आप बेहतर होगा कि ईमेल के थ्रू ही उनसे बोल दें, अकाउंट डिलीट करने का रिक्वेस्ट डाल दें, तो अकाउंट 10 से 15 दिन के अंदर डिलीट हो जाएगा। और अगर कोई भी दिक्कत आता है तो आप इंस्टाग्राम पे या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे। और बाकी वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।